पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने हाल ही में पत्र परिषद ली थी, जिस दरमियान पत्रकारों द्वारा सवाल पूछे जाने पर उन्होंने कहा था कि अगर सुपारी व्यापारी से फिरौती मामले में किसी पुलिसकर्मी का हाथ होगा तो उस पर ठोस कार्रवाई की जाएगी। इसी श्रृंखला में कार्रवाई करते हुए पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने बेलतरोड़ी थाने में कार्यरत एक कॉन्स्टेबल मनोज शाहू को निलंबित कर दिया।
बताया जा रहा था कि शाहू पैसों की वसूली के समय वासन वाइन शॉप में दिखाई दिया था। नागरिया के भाई अनिल नागरिया को शराब माफिया और वासन वाइन शॉप के संचालक मनोज वंजानी और अशोक वंजानी ने सौरभ केसवानी के जरिए धमकाया था। उन्हें बताया गया कि अब तुम्हारा भाई जेल से बाहर नहीं आ सकता। उनकी पुलिस और विधि सेवा में अच्छी पहचान है। अनूप को जेल से बाहर निकालने के लिए साठ लाख रुपए देने होंगे। तीस लाख वसूलने के बावजूद आरोपियों ने किसी प्रकार की मदद नहीं की। अनिल नगरिया की शिकायत पर मामला दर्ज किया गया। सी सी टी वी फुटेज की छानबीन की गई। इसमें पता चला कि नगरिया से तीस लाख रुपए की वसूली करते समय कॉन्स्टेबल मनोज शाहू भी वहां उपस्थित थे। शाहू द्वारा आर्थिक व्यवहार किए जाने का कोई सबूत नहीं मिला, लेकिन अवैध वसूली की जानकारी होते हुए भी शाहू ने अपने आला अधिकारियों को कुछ नहीं बताया। उसे पूरे मामले की जानकारी थी, फिर भी वह लेन देन के समय वहां उपस्थित था। इसलिए सी पी ने मनोज के खिलाफ जांच के आदेश दिए। इस मामले में पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार से पूछे जाने पर उन्होंने कहा था कि उक्त पुलिसकर्मी के खिलाफ कठोर से कठोर कार्रवाई की जाएगी और उसी तर्ज पर कार्रवाई भी की गई।
बरोबर आहे, त्यामध्ये मनोज साहू नावाचे एक कॉन्स्टेबल बेलतरोडीमध्ये नेमणूक आहे. ते सी सी टी व्ही फुटेजमध्ये पैसे हँडओव्हर करताना दिसून येते. त्यांचे आत्तापर्यंतचे तपासामध्ये या गुन्ह्यात त्यांचे कोणत्याही प्रकारचे रोल सहभाग दिसून येत सध्या आत्तापर्यंतच्या तपासात दिसून येत नाही. परंतु फिर्यादी ही पैसे वासन वाईन शॉपचे मालिकला देत आहे याची जाणीव त्यांची त्यांना होती आणि ते त्यांचा त्यांचे हे कर्तव्य होता की ते पोलीस वरिष्ठ पोलीस अधिकाऱ्यांना ही बात सांगावी. ही त्यांचे गैरकृत्यामुळे त्यांचे विरुद्ध प्राथमिक चौकशी आदेशित करण्यात आलेली आहे आणि त्यांचे विरुद्ध कडक विभागीय कारवाई करण्यात येईल. वासम वाईन शॉप बंद करण्याची प्रस्ताव पाठवण्यात येणार आहे, लवकरात लवकर ते पाठवण्यात येईल. परंतु अशा प्रकारचे लोक जे समाजात राहून आणि वाईन शॉपचे बिझनेस करत आहे आणि त्याचे आडमध्ये अशा अशा प्रकारचे गैरकृत्य करत आहे त्यांना कायद्याची चांगली दणका शिकवावाच लागेल.
बता दें कि सुपारी व्यापारी की रिहाई के लिए फिरौती मांगने के मामले में वंजानी सहित पांच आरोपियों को जमानत मिलने को लेकर भी तरह तरह की चर्चाएं की जा रही है। लोगों का कहना है कि पुलिस ने इतना संगीन मामला होने के बावजूद जांच में ढिलाई बरती है, जिसके कारण वंजानी जैसे शातिर आरोपी को जमानत मिल गई। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ Disha Hatwar, B C N news, Nagpur.